साथियों नमस्कार, D K Gupta Classes से बोल रहा हूँ। आज हम पढ़ रहे हैं सेकंड नंबर का प्रेजेंट का टेंस, प्रोग्रेसिव या continuous tense, present progressive continuous tense. तो इसकी हम पहचान देख लेते हैं, क्या पहचान है, कैसे हम पहचानेंगे। तो ये क्या है, वर्तमान काल में जो कार्य है उनका जारी रहना इसमें आता है। और इसके जो वाक्य हैं उनमें साधारण अंत में रहा हूँ, रहा है, रही है, रहे हैं, इस प्रकार के शब्द हैं वो आते हैं। अब इसमें एडवर्ब जो हमने प्रेजेंट में देखी थी एडवर्ब, इसी प्रकार से इसमें देखते हैं एडवर्ब क्या है जो वर्ब के साथ में जुड़ती हैं। इसमें प्राय today, at this time, at this moment, at present, now, these days, nowadays, इस प्रकार के एडवर्ब हैं, उनका प्रयोग किया जाता है। जैसे कि हमने हेल्पिंग वर्ब के बारे में पहले बात करी थी, जो प्रोग्रेसिव continuous tense होते हैं, जो प्रेजेंट continuous tense है उसमें इज एम आर है वो हेल्पिंग वर्ब आती है। इज प्रयोग करी जाती है सिंगुलर थर्ड पर्सन, जो हमने प्रेजेंट पर इंडेफिनेट में बात करी थी कि जिस प्रकार से जो थर्ड पर्सन के हैं ही सी इट इन में, ही सी इट इन में, ठीक है। और एम जो हेल्पिंग वर्ब वो करी जाती है आई के लिए यूज, और आर करी जाती है शेष जो प्लूरल हैं उनके लिए यूज करी जाती है। प्लूरल का मतलब बहुवचन जो करता है उनके लिए प्रयोग में करी जाती है। आई करता होने पर एम करी जाती है प्रयोग में, और ही सी इट ये करता होने पर या किसी का नाम होने पर करी जाती है इज। जो हेल्पिंग वर्ब है वो यूज करी जाती है, इज करी जाती है। वर्ब की इसमें फर्स्ट फॉर्म आती है और उसमें I N G जुड़ जाती है। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है और उसमें क्या जुड़ जाती है, I N G जुड़ जाती है। सबसे अच्छा हम उदाहरणों से, एग्जाम्पलों से समझेंगे। तो हम एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम लेते हैं साधारण या एफर्मेटिव सेंटेंस ही इनको लेते हैं। तो इसमें किस प्रकार से, अ, स्ट्रक्चर बनती है, सबसे पहले हम सब्जेक्ट लेते हैं, फिर हम हेल्पिंग वर्ब लेते हैं जैसे उसमें ली थी उसी प्रकार से, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लेते हैं, उसमें I N G जोड़ देते हैं, फिर ऑब्जेक्ट लेते हैं। इसके बाद अगर कोई वाक्य लंबा है तो उसमें कॉम्प्लीमेंट और एडवर्ब है वो जोड़ देते हैं। उदाहरणों से समझने की कोशिश करते हैं कि किस प्रकार से इनका हम सेटलमेंट करेंगे। पहला वाक्य दे रखा है, मैं कक्षा कक्ष की सफाई कर रहा हूँ। सबसे पहले तो हमें ये देखना है ये कौन से टेंस का प्रयोग किया गया है इसमें, रहा हूँ, इसका मतलब ये प्रोग्रेसिव या continuous tense है और प्रेजेंट का है, क्योंकि इसमें गागी गी इस प्रकार का शब्द नहीं लग रहा, ना था का लग रहा है, तो ये प्रेजेंट में कार्य चल रहा है, इस प्रकार से ये प्रेजेंट प्रोग्रेसिव या continuous tense है। अब इसमें छांटते चलो आप, ये क्या हुआ, सब्जेक्ट में क्या हुआ, इसमें सब्जेक्ट हुआ।
सफाई करना, ये क्या हुआ, इसकी वर्ब हुई। कक्षा कक्ष, किसकी सफाई की जा रही है, ऑब्जेक्ट क्या है, कक्षा कक्ष मतलब क्लासरूम है, वो ऑब्जेक्ट है, ठीक है। और रहा हूँ, ये हमारी टेंस की पहचान बता रहा है, ठीक है। तो इसका अब हम बनाते हैं। मैं, मैं को कहेंगे आई, आई के साथ हमने हेल्पिंग वर्ब की बात करी थी, एम लगेगा, I am. सफाई करने को बोलते हैं clean, C L E A N. अब इसमें हमको I N G लगाना है, क्लीनिंग, क्लीनिंग। अब कक्षा कक्ष को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, क्लासरूम। कक्षा कक्ष को क्या बोलते हैं इंग्लिश में, क्लासरूम। तो I am cleaning, इसमें आर्टिकल का थोड़ा सा use, I am cleaning the classroom. ये इसका पहला सेंटेंस हो गया, I am cleaning the classroom. अब हम देखें दूसरा, वह पत्र लिख रही है, वह पत्र लिख रही है। पहले देखें रही है मतलब प्रोग्रेसिव या continuous tense है प्रेजेंट का। वह, एक देखें ये क्या है, कर्ता है या सब्जेक्ट है। वह लिख रही है मतलब लेडीज है, इसलिए स्त्री है, इसलिए स्त्री के लिए हमने कर्ता ले लिया सी। क्या ले लिया, सी। पत्र क्या है यहाँ, ऑब्जेक्ट है। लिखना क्या है यहाँ पर, क्रिया है या वर्ब है। इसका करते हैं हम सबसे पहले इसके हेल्पिंग वर्ब लगाओ, सी। अब इसमें हेल्पिंग वर्ब क्या आएगी, इज, सी इज. लिखने को बोलते हैं write, W R I T E, W R I T E, W R I T E. अब देखो राइटिंग, अब इसमें W R I T I N G, writing है ना, I N G लगा दी है। शी इज राइटिंग, क्या लिख रही है, पत्र लिख रही, एक पत्र लिख रही है। She is writing a letter, ठीक है, इस प्रकार से। अब हम इसमें देखते हैं, इसके नकारात्मक वाक्य को देखते हैं, नेगेटिव सेंटेंस को देखते हैं, इसमें किस प्रकार से सेटलमेंट हम करते हैं, किस प्रकार से संरचना करते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, फिर हेल्पिंग वर्ब आता है, फिर नॉट आता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और आईएनजी जुड़ जाती है, फिर ऑब्जेक्ट आता है। तो चेंज क्या आया यहाँ से देखें हम, चेंज क्या आया है इसमें, कोई खास चेंज नहीं है, हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट आ गया, बाकी जैसे ये सेटलमेंट था हमारा उसी प्रकार से व्यवस्था हमने इसमें की है। देखते हैं एग्जाम्पलों से समझने की कोशिश करते हैं। हम अखबार नहीं पढ़ रहे हैं, हम, हमको बोलेंगे वी, ठीक है। अब वी है, वी तो सीधे सीधे प्लूरल है, आई के साथ तो हम एम लगाते हैं, प्लूरल, प्लूरल सब्जेक्ट के साथ हम क्या लगाएंगे, हेल्पिंग वर्ब are लगाएंगे, we are. देखो हेल्पिंग वर्ब हमने लगा दी। अब है नंबर नहीं, नहीं का नॉट, We are not, पढ़ने को बोलते हैं हम रीड, ठीक है, आर ई ए डी। अब इसमें क्या लगाना है, I N G लगाना है, रीडिंग। अब किसको नहीं पढ़ रहे हैं, वी आर नॉट रीडिंग अखबार, अखबार को नहीं पढ़ रहे हैं, है ना। तो इसमें थोड़ा आर्टिकल का प्रयोग, the newspaper, N E W S P A P E R, ठीक है, ये हो गया इसका। अब देखें अगला एग्जाम्पल है, लहरें तट पर नहीं पहुँच रही हैं। अगला एग्जाम्पल क्या है, लहरें तट पर नहीं पहुँच रही हैं। तो इसमें सब्जेक्ट क्या है, लहरें, पहुँचना क्या है, क्रिया, है ना, और रही हैं हमारा ये कंटिन्यूअस का वाक्य है, और तट पर ये क्या है, ऑब्जेक्ट है। तट क्या है, ऑब्जेक्ट। इंग्लिश इनकी ले लें, लहरों को इंग्लिश में बोलते हैं waves, W A V E S, waves, ये सब्जेक्ट आ गया। हेल्पिंग वर्ब क्या आएगी, वेव्स है, लहरें, लहर नहीं है, लहरें, तो वेव्स आर, वेव्स आर, ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया। इसके बाद में हमको लेना है not, not, waves are not. अब पहुँचने को हम क्या बोलते हैं, reach, R E A C H, R E A C H, I N G लगा दो इसमें, I N G लगा दिया। Waves are not reaching, waves are not reaching. अब कहाँ पे, तट पर, तो the coast, C O A S T, coast माने तट या किनारा, ठीक है। अब देखते हैं इसके चौथे तीसरे प्रकार के वाक्य। हर टेंस के चार चार प्रकार के हैं, तो हम हर प्रकार को देख रहे हैं। प्रश्नवाचक वाक्य, इंट्रोगेटिव सेंटेंस, इनको देखते हैं। इनमें क्या होता है, जैसे पहले हुआ करता था हेल्पिंग वर्ब पहले आ जाती थी, फिर बाद में सब्जेक्ट आता था, फिर वर्ब आती थी, फिर ऑब्जेक्ट आता था, ऐसे ही हमने इसमें किया है। तो एक एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं किस प्रकार से एग्जाम्पल दे रखा है। एग्जाम्पल दे रख, एग्जाम्पल है हमारा, क्या कलाम खाना खा रहा है, है ना। सबसे पहले तो हम देखें कि जब आप अपन पर्टिकुलर इस टेंस को ना पढ़कर सारे टेंस सब पढ़ चुके होंगे तो हमको थोड़ा सा ये चक्कर पड़ेगा कि कौन से टेंस का, सबसे पहले ये पहचानने की कोशिश करें कि कौन से टेंस का रहा है। इसका मतलब progressive continuous tense है प्रेजेंट का, ठीक है। क्या कलाम, अब देखो कलाम ये स, ये व्यक्ति का नाम है। व्यक्ति का नाम मैंने जैसे कि कहा था कि हम इसको सिंगुलर थर्ड पर्सन में हम लेंगे तो ही ही की जगह इसको ले सकते हैं, अर्थात तो इसकी जगह हम इसके हेल्पिंग वर्ब में क्या लगाएँगे, इज. क्या लगाएँगे, इज. इज कलाम, सब्जेक्ट लो, कलाम, इज कलाम, है ना। अब वर्ब क्या है इसमें, खाना, खाना है, खाना है ना, ईटिंग, ईट तो ये हो गई और I N G ये हो गई। Is Kalam eating food, Is Kalam eating food. खाना, फूड, ये खाना हो गया है हमारा ऑब्जेक्ट, ये खाना हमारा क्या हो गया है, ऑब्जेक्ट। और खाना ये हो गया है जो खा, ये हो गया है हमारा क्या है, वर्ब हो गया है। और कलाम है वो सब्जेक्ट हो गया है। और क्या, ये क्वेश्चन आया ही है इसमें, इसकी जगह हमने हेल्पिंग वर्ब इज को लगा दिया है। अब अगला एग्जाम्पल देखें, समझने की कोशिश करें। क्या किसान अपनी फसलों की सिंचाई कर रहे हैं? अर्थात हम कह देखें, क्या किसान अपनी फसलों की, हम इसको ऐसे भी बोल सकते हैं, क्या वे अपनी फसलों की सिंचाई कर रहे हैं, मतलब दे, है ना, अपनी, तो दे का मतलब ये बन जाएगा अपनी का मतलब देयर, है ना। अब यहाँ पे देखें इसको, क्या किसान अपनी फसलों की सिंचाई कर रहे हैं, तो किसान एक नहीं है इस वाक्य में, काफ़ी सारे किसान के लिए हम बात कर रहे हैं, तो इसमें आएगा आर. क्या आएगा, are. Are the farmers, are the farmers, are the farmers. अब देखें हम आर दी फार्मर्स यहाँ तक हमने ले लिया है। अब इसके बाद में सब्जेक्ट भी आ गया, अब, अब आ गया है हमारा वर्ब का नंबर, अब आ गया है वर्ब का नंबर। तो वर्ब इसमें क्या है, वर्ब देखें कि वर्ब इसमें है क्या है। सिंचाई करने को क्या बोलते हैं, irrigate, I double R I G A T E, I I double R I G A T E, I N G लगाना, ई हट जाएगी, I N G, irrigating. Are the farmers irrigating, irrigating किसको, किसको, अपनी फसलों को, देयर क्रॉप्स, देयर क्रॉप्स. अब इसके बाद में क्वेश्चन का मार्क लगा दो, ठीक है। आर ये हो गई हेल्पिंग वर्ब हो गई, दी फार्मर हो गया सब्जेक्ट हो गया, इरिगेटिंग वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में हमने I N G लगा दी है, देयर क्रॉप्स ये हो गई उनकी एक, ये उसमें हो गया ऑब्जेक्ट, इसमें क्या है, ये ऑब्जेक्ट है। चौथे प्रकार का देखते हैं हम कि चौथे प्रकार का किस प्रकार के बनाएंगे। इसमें है हमारा नकारात्मक प्रश्नवाचक वाक्य, अर्थात नेगेटिव इंटरोगेटिव सेंटेंस हैं। इसमें कैसे लेंगे, सेम ऐसे कैसे लेंगे, उसमें कुछ नहीं करना हमको, सब्जेक्ट के बाद नोट लगाना है बस। सबसे पहले हमने हेल्पिंग वर्ब ले लिया है, फिर सब्जेक्ट ले लिया है, फिर नोट लगा दिया है, वही सेम की सेम वर्ब के साथ आईएनजी है, ऑब्जेक्ट है। अगर कोई लंबा वाक्य है तो उसको भी हम ले लेंगे, मतलब कॉम्प्लीमेंट है या कोई एडवर्ब है तो उसको भी ले लेंगे। अगर कोई डब्ल्यू एच वाला वाक्य है, जैसे मैंने पहले प्रेजेंट इंडेफिनेट में बात करी थी, वो, वाई या हाउ, इस प्रकार के वाक्य हैं वो डब्ल्यू एच के कहलाते हैं। उनमें हेल्पिंग वर्ब पहले डब्ल्यू एच वर्ड ले लेंगे, फिर हेल्पिंग वर्ब, ये सेम की सेम फिर उतार देंगे। ये जो ऊपर वाला है helping verb, subject, not, verb के साथ I N G, object और अन्य इस प्रकार से कर लेंगे। एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं। क्या मैं आपकी सहायता नहीं कर रहा हूँ? पहले तो पहचाने कौन सा टेंस है, रहा हूँ। इसका मतलब ये प्रोग्रेसिव कंटिन्यूअस प्रेजेंट का टेंस है, प्रेजेंट progressive tense है या प्रेजेंट continuous tense है। क्या मैं आपकी, तो देखो सबसे पहले हम देखें इसमें क्या है, मैं, मैं क्या है इसमें, करता है, मैं करता है मतलब सब्जेक्ट है। जमाने की कोशिश करो, मैं के साथ क्या आता है, हेल्पिंग वर्ब क्या आता है, एम। बाकी की शुरुआत कर रहे हैं इसलिए हम थोड़ा सा इसको बड़े अक्षर में बनाएंगे, कैपिटल लेटर में बनाएंगे। एम सब्जेक्ट लो, एम आई, एम आई। अब इसके बाद में not, M I not. सहायता करने को क्या बोलते हैं, हेल्प, I N G लगा दो। एम आई नॉट हेल्पिंग, आपकी, क्या मैं आपकी सहायता, am I not helping you, am I not helping you. ठीक है, यू हो गया इसमें ऑब्जेक्ट हो गया है, और हेल्पिंग ये वर्ब में I N G हमने लगा दी है, नॉट वाला वाक्य हमने लिया ही है और प्रश्नवाचक भी लिया है साथ में, और आई के साथ हमको पता है एम इसमें हेल्पिंग वर्ब लगेगी। अब अगला वाक्य देखें और थोड़ा सा समझने की कोशिश करें। आप, ये डब्ल्यू एच वाला मैंने लिया है, आप व्याकरण को मजबूत क्यों नहीं कर रहे हैं? आप व्याकरण को मजबूत क्यों नहीं कर रहे हैं? क्यों को देखें हम क्या बोलते हैं डब्ल्यू एच वर्ड में, वाई। तो डब्ल्यू एच वर्ड ले लिया, ठीक है। अब हेल्पिंग वर्ब क्या आएगी इसमें, आप, है ना, आपके, आपको यू बोलेंगे तो यू हमारा प्लूरल में है तो इसमें आएगी why are you, why are you, subject भी हमने ले लिया। अब लगा दो नॉट, अब हमने क्या लगा दी, नॉट, यहाँ तक भी काम हो गया। अब हमारे, हमारे पास आ जाती है, अब किसका काम आ जाता है, वर्ब का काम आ जाता है कि वर्ब क्या है इसमें। वर्ब है मजबूत करना। क्या है, मजबूत करना। मजबूत करने को बोलते हैं स्ट्रेंथ, है ना, स्ट्रेंथ। तो S T R E N G T H, ठीक है, स्ट्रेंथ, ठीक है, यहां तक हो गई जी टी एच। अब ई एन, ये स्ट्रेंथन है ना, I N G, strengthening, ये हो गई। हमने I N G लगा दिया है, स्ट्रेंथन इसमें किसमें, मजबूत का जो है स्ट्रेंथनिंग में हमने I N G लगा दिया है स्ट्रेंथन में, ठीक है। Why are you not strengthening, किसको, ऑब्जेक्ट क्या है? व्याकरण। व्याकरण को अंग्रेजी में क्या बोलेंगे? ग्रामर। अंग्रेजी में क्या बोलेंगे? ग्रामर। क्वेश्चन मार्क चिन्ह लगा दो, क्वेश्चन मार्क का चिन्ह लगा लो कि वाई आर यू, वाई आ गया हमारा, डब्ल्यू एच वर्ड आ गया, आर आ गया हमारा हेल्पिंग वर्ब, यू सब्जेक्ट है, नॉट इसमें वाक्य में लिया है हमने नहीं वाला, स्ट्रेंथनिंग मजबूत करने को I N G इसमें लगा दी है, ग्रामर का व्याकरण, और क्वेश्चन मार्क हमने चिन्ह इसमें लगा दिया है। एक साथियों मैंने अभी जो प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस पहले वीडियो में पढ़ाया था उसमें थोड़ा सा चौथा प्रकार है वो बच गया था, उसको अभी हाथों हाथ ही हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे हम चौथा प्रकार देख लेते हैं। ये चौथा प्रकार है एक्चुअल में जो प्रेजेंट इंडेफिनेट का जो बच गया था उसका प्रकार है। नकारात्मक प्रश्नवाचक वाक्य है, नेगेटिव इंटरोगेटिव सेंटेंस। ये प्रेजेंट इंडेफिनेट के वाक्य हैं, जो चौथा प्रकार बच गया था उसको मैं ले रहा हूँ यहाँ पर। इसकी वाक्य संरचना किस प्रकार करेंगे, उसमें सहायक क्रिया हमने जब प्रेजेंट इंडेफिनेट में देखी थी डू या डज का प्रयोग होता था, सब्जेक्ट आएगा, उसके बाद नॉट आएगा, वर्ब आएगा और ऑब्जेक्ट आएगा। सब में यही व्यवस्था है, helping verb, subject, not, verb और ऑब्जेक्ट। अगर हम इसको इस प्रकार से भी लिखना चाहें कि जो नॉट है इसके साथ भी हम जोड़ सकते हैं उसको, फिर सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट आ जाएगा। ठीक है, हम एक बार एग्जाम्पल देख लेते हैं। एग्जाम्पल है हमारा, एक मैंने डब्ल्यू एच वर्ड का भी इसमें एग्जाम्पल लिया है। क्या आप पाठ का दोहरान नहीं करते हैं, ये कौन से टेंस का वाक्य है? प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस का वाक्य है। क्या आप, तो इसमें आप बनाने की कोशिश करो। सबसे पहले हम इस तरीके से बनाने की कोशिश कर रहे हैं। डू, आपको बोलेंगे यू, डू यू, ठीक है, डू यू, है ना। अब इसके बाद में नॉट, डू यू नॉट. अब इसमें इस यहाँ तक हो गया है, हमारा सब्जेक्ट तक हो गया है, नॉट आ गया, वर्ब क्या है हमारा, रिवाइज करना, दोहरान करना, ठीक है, रिवाइज करना। Do you not revise, R E V I S E, revise. First form ही हमको लेनी है, केवल सिंपल ही। Do you not revise, revise के बाद क्या आप पाठ का दौरान नहीं करते हैं, डू यू नॉट रिवाइज. इसमें ऐसे भी ले सकते हैं, क्या आप अपने पाठ का, है ना, डू यू नॉट रिवाइज, या तो लेसन ले लो या योर लेसन ले लो, योर लेसन. मतलब कुछ शब्द हैं वाक्यों में छुपे हुए होते हैं, हम ऐसे भी इसको ले सकते हैं। क्या आप अपने पाठ का दौरान नहीं करते हैं, do you not revise your lesson. ये क्या हो गया, इसका ऑब्जेक्ट हो गया। ये क्या हो गया, इसका ऑब्जेक्ट हो गया। इसको क्वेश्चन मार्क हमने लगा दिया। अब इसको इस प्रकार से भी हम ले सकते हैं थोड़ा सा कि don't Don't you, don't you revise your lesson. ठीक है, इस प्रकार से भी इसको ले सकते हैं। दोनों ही वाक्य हैं वो करेक्ट हैं। ठीक है, अगला एग्जाम्पल हम देख रहे हैं, ये हमने डब्ल्यू एच वर्ड का लिया है। अगला उदाहरण, आप पाठ का दोहरान क्यों नहीं करते हैं? आप पाठ का दोहरान क्यों, क्यों शब्द आया है। सबसे पहले देखें डब्ल्यू एच इसमें कौन सा शब्द लगेगा क्यों के लिए, क्यों के लिए लगेगा वाई, क्यों के लिए लगेगा वाई। सबसे पहले वाई। ठीक है, अब देखो मैं इस प्रकार से बनाने की आपको बता रहा हूँ, पहले ऊपर वाले से बताऊंगा फिर नीचे वाले से, उसमें कुछ ज़्यादा अंतर नहीं है। वाई आप, है ना, वाई डू यू नॉट, देखो डू मैंने हेल्पिंग वर्ब इसकी लगा ली, यू के हिसाब से डू आएगी क्योंकि प्लूरल का है, you subject हो गया इसमें, नॉट, हम नॉट का वाक्य पढ़ ही रहे हैं। वाई डू यू नॉट, आप पाठ का दौरान क्यों नहीं कर रहे हैं, वही दौरान का रिवाइज यहीं पर अगेन यही आएगा। Why do you not revise, revise और योर लेसन, योर लेसन, ये क्वेश्चन मार्क हमने लगा दिया। Why do you not revise your lesson. अगर इसको दूसरी तरीके से हम बना के देखें, दूसरी तरीके से कैसे बनाएंगे, तो सबसे पहले तो डब्ल्यू एच वर्ड आ ही जाएगा वाई, है ना। अब डू यू नॉट की जगह आप क्या लिख सकते हो, don't, why don't, why don't you, जैसे कि हम ऊपर वाले उसमें से देख रहे हैं, why don't you revise your lesson, why don't you revise your lesson. तो साथियों इसको आपको प्रैक्टिस करनी है, ठीक है, जितनी आप प्रैक्टिस करोगे उतना ही ज़्यादा ये मजबूत बनेगा। ठीक है, अगले, अ, वीडियो में फिर मिलेंगे, अगले टेंसों के साथ मिलेंगे। नमस्कार।